ओम शान्ती 6-3-2024 की साकार मुरली मीठे बच्चे तुम्हारी अब वानप्रस्थ अवस्था है क्योंकि तुम्हें वानी से पर एक घर जाना है इसलिए याद में रहकर पावन बनो प्राश्न उची मंजल पर पहुँचने के लिए किस बात की समहाल जरूर रखनी है उत्तर आखों की समहाल करो यही बहुत धोके बाज है क्रिमिनल आखे बहुत नुकसान करती है इसलिए जितना हो सके अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो भाई-भाई की दरश्टी का अभ्यास करो सवेरे सवेरे उठ एकांत में बैठ अपने आप से बातें करो भगवान का हुक्म है मीठे बच्चे काम महाशत्रू से खबरदार रहो ओम शान्ति धारना के लिए मुख्य सार पहला भगवान ने जो पवित्र बनने का हुक्म दिया है उसकी कभी भी अवग्या नहीं करनी है बहुत-बहुत खबरदार रहना है बाप दादा दोनों की पालना का रिटर्न पवित्र बन कर दिखाना है दूसरा ड्रामा की भावी अटल बनी हुई है उसे जान कर सदा निश्चिंत रहना है विनाश के पहले सब को बाप का पैगाम पहुचाना है वरदान ग्यान अमरत से प्यासी आतमाओं की प्यास बुझा कर त्रिप्त करने वाली महान पुण्य आतमा भव ग्यान अमरत से प्यासी आतमाओं की प्यास बुझा कर त्रिप्त करने वाली महान पुण्य आतमा भव किसी प्यासे की प्यास बुझाना यह महान पुण्य है जैसे पानी ना मिले तो प्यास से तडपते हैं ऐसे ग्यान अमरत ना मिलने से आत्मा दुख अशान्ती में तडप रही हैं तो उनको ग्यान अमरत दे कर प्यास बुझाने वाले बनो जैसे भोजन खाने के लिए फुरसत निकालते हो क्योंकि आविशक है ऐसे यह पुर्णे का कारे करना भी आविशक है इसलिए यह चांस ल आगे बढ़ो तो बाप की मदद मिलती रहेगी बीटी को बिंदी लगा कर हिम्मत से आगे बढ़ो तो बाप की मदद मिलती रहेगी अच्छा उन्शान्ती आप द्रिष्टी यूही दे ते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं आप द्रिष्टी यूही दे ते रहो बाबा